यूँ तो मेंदिपूर बालाजी दाम चमतकार देश विदेशों तक परशिद है और बालाजी महाराज गिमाहिमा भी अप्रमपार बताए जाती है लेकिन बालाजी दाम में इस्तित एक ऐसा सिव मंदिर जिसको देख कर आप को भी लगेगा कि केलास परवत का सा नजरा मेंदिपूर बालाजी में इस्तित केलास परवत की गुफा के अंदर है बगवान सिव का यहां मंदिर बगवान सिव के दर्शन करने के लिए दूर दूर से आते हैं सरदालो दर्शन करने वाले सरदालो को बगवान सिव का आसिरवात प्राप्त होता दर्शन करने पर बगव बगवान ओस सिव्फ जादा प्रसन होंगे क्योंकि इस बार कहा जाता है कि सावन मास के पॉर्ण बगवान काया करते है तो पूरे तर पर्शन होंगे और अपने बगतों पर दया करेंगे सावन महा के अफसर पर बगवान सीव को दूद, पानी, जल्व दर्शन करने से सरदा लोगा पूरा फ़ल मिल जाता है इन सभी से बगवान सीव परसन होते हैं बगवान सीव और राध्य देव है राम जी के ये बहुत जल्व परसन होते है और इस बार कहीं युगोबाद ऐसा आया है कि आया है इस पावन परपज जो इस बार विश्यस परवाया है ऐसे ये 69 दिनों का है सावण इसमें जो भी भवान शीव को बेरिपत्र के अलावा जल चढ़ा दे, दूज चढ़ा दे, दर्शन कर ले उसमें पूरा फल मिलता है बहुत जंदी प्रशन होते हैं ये प्रेता द्वापर और कली युग में पहली बार ऐसा हुआ है कि शावण मास में 69 दिनों का शावण हुआ है इसमें सारे संद प्रफल लेते हैं प्रशन हैं और चारत दर्फ शिव और भगवान शिव की जय जय कार हो रही है तारे भक्त मगन हैं प्रशन हैं इस पर फसल भी अच्छी होंगी